हेलो एवरीवन, आप सभी का बीकॉम मैं दोनों बात करूंगा, program as well as honours की, ठीक है ना। BCom program as well as honours की मैं बात करूंगा, दोनों के लिए है ये। आपका सेमेस्टर वन का एग्जाम हो चुका है, सेमेस्टर वन, सेमेस्टर टू का भी डन हो गया। अब सेमेस्टर थ्री का du ने कैलेंडर निकाल दिया है कि आपका एग्जाम दिसंबर ट्वेंटी दिसंबर से कह रहे हैं ये, यानी मान के चलिए आसपास ही, जैसे कि पहले भी कैलेंडर निकला था अब भी निकाल दिया है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ये क्वेरी कर रहे हैं, जो थर्ड सेमेस्टर है ना आपका, थर्ड सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट है INCOME TAX, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है INCOME TAX। बहुत सारे इसके अंदर रूल है, रेगुलेशन है। इसके दो चीज़ें हैं सर, ये INCOME TAX को अगर मैं देखूं ना तो एक रियल लाइफ के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। दूसरा, एग्जाम के अंदर डबल बेनिफिट है। जो बच्चे पीटीपी लेंगे ना, पर्सनल टैक्स प्लानिंग, अगर वो INCOME TAX को अच्छे से कर लेते हैं तो उनका पर्सनल टैक्स प्लानिंग अपने आप हो जाता है। ये तो इसके बेनिफिट है। अब सर इसकी क्लासेस वगैरह मैं बता दूं तो मैंने अनाउंसमेंट किया था कि मैं क्लासेस लूंगा इसका, वैसे 29 बोला था लेकिन वो कुछ डेज का जो था इशू। अब इसकी क्लासेस जो मैं ले, लेने वाला हूं वो मैं लेने वाला हूं 30 तारीख से, यानी कल से, 30 तारीख कल से सेवन पी एम। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं, सर अभी तो हमारा फॉर्म नहीं निकला, हमारे पास क्या सब्जेक्ट होंगे और रिजल्ट आने के बाद ज्वाइन करेंगे। तो मैं आपको बता दूं हमारा चल रहा है ये अगस्त जो है ख़त्म, 30 तारीख से तो स्टार्ट है, तो सितंबर, अक्टूबर एंड नवंबर, 3 महीने बचते हैं हमारे पास सिर्फ। इस 3 महीने में मैं दो-दो घंटे की, ढाई-ढाई घंटे की अगर रेगुलर क्लास लूंगा तब जाके आपका अच्छे से सिलेबस खत्म होगा। सपोज करो du ने निकाला अक्टूबर में आपका रिजल्ट, तो क्या हम एक महीने में सिलेबस खत्म करेंगे? ऐसा पॉसिबल नहीं है। हमारे पास क्या सब्जेक्ट है नहीं पता है, मैं बता देता हूं। जो बीकॉम program के हैं कुछ उनके कंपलसरी सब्जेक्ट हैं, जैसे INCOME TAX है ना, आपका कंफर्म है कि कंपलसरी सब्जेक्ट है, INCOME TAX मिलना ही है, तो इसमें कोई चॉइस ही नहीं है, तो इसमें आपको सोचना ही नहीं है कि बाद में पढ़ना या पहले पढ़ना। एक डाउट आता है सर हम सेकंड फेज का कुछ बच्चों ने या सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम ही नहीं दिया, तो वो सोच रहे हैं सर फेल हो जाएंगे तो कैसे पढ़ें। तो जो बच्चा भी सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम देने से रह गया है वो थर्ड में जरूर जाएगा, ऑटोमेटिक जाएगा।
तो ये ना सोचे कि वो फेल हो जाएगा। तो मैं सिंपली, मैं तो कल से बैच स्टार्ट कर रहा हूँ लाइव क्लासेस के लिए। लाइव क्लास होगी आपकी 7 पीएम, 7 पीएम से आपका टिल जो भी कॉन्सेप्ट है आगे चलता जाएगा, आराम से हम पढ़ेंगे। अब रही बात सर क्लासेस कैसे है, नहीं लेंगे, लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि आपको किस तरीके से क्लासेस मिलेंगी, क्या प्राइसिंग होगी, सारी चीजें। यूट्यूब पे भी बने रहिए, यूट्यूब पे भी हम क्लासेस डालेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। सर फर्क ये रहेगा यूट्यूब की क्लास में और उसमें, वहां पे आपको लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, ठीक है, और यूट्यूब पे आपको रिकॉर्डेड होके अपलोड होता है, क्योंकि एडिटिंग वगैरह होने के बाद होता है, जैसे कि पहले डालता है। और सर वहां पे आपको डाउट के लिए स्पेशल नंबर दे दिया जाता है, जहां से सीधा कनेक्ट होके पूछ लेते हैं। और लाइव में तो आप एक लाख डाउट पूछिए, आपको दिक्कत ही नहीं है। और मैंने ऐसा प्राइस रखा है ना जिसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और रिकॉर्डेड में या यूट्यूब पे थोड़ा सा डाउट आप कमेंट का देखेंगे, जितने बच्चे भी कमेंट करते हैं चाहे कैसे भी हो, मैं कोशिश करता हूं कि सारा रिप्लाई करूं, और रिप्लाई मैं करता हूं और हो भी रहा है रिप्लाई, आप देख रहे होंगे। बस उसमें रिप्लाई में भी डिले होगा और वीडियो का कोई सीक्वेंस सही से नहीं रहता। बाकी क्लासेस मैं सारे के सारे यूट्यूब पे भी लूंगा। लाइव क्लास में मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं पूरा सिलेबस खत्म करूं, और यूट्यूब पे भी मेरी जिम्मेदारी यही है, आप सभी मेरे से जुड़े हुए हो तो मैं पूरा सिलेबस खत्म करूं। लेकिन बस इतना सा फर्क है, आप एक डिसिप्लिन बन जाता है लाइव क्लास में जाने के बाद कि हाँ इतने से, क्योंकि काफ़ी सारे रेगुलर के बच्चे एनरोल हो चुके हैं ऑलरेडी। रेगुलर कॉलेज वाले, मैं सुबह क्लास रख रहा था सात बजे, लेकिन रेगुलर वालों ने रिक्वेस्ट किया सर शाम को रखो, तो मैंने शाम को रखा है। तो बस आपको यही बताना है, कल से क्लास स्टार्ट हो रहा है। Don't wait के रिजल्ट आएगा, don't wait के एग्जाम फॉर्म आएगा, don't wait के आपका स्टडी मटेरियल आएगा, क्या सब्जेक्ट होगा मैंने बता दिया। बाकी आपकी इच्छा है कि आपका डिसीजन कैसे लेना है। लास्ट में पढ़ेंगे तब भी आपको बहुत तेजी में पढ़ना पड़ेगा, और अभी से पढ़ेंगे तो स्लोली पढ़ेंगे। मेरा जो फी है लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया, आप देख सकते हैं, बहुत नॉमिनल कॉस्ट पे रखा हुआ है। जो यूट्यूब से जाएगा उसको एक्स्ट्रा डिस्काउंट के भी मैंने कूपन डलवा दिए हैं। ठीक है, कल मिलते हैं ठीक शाम को सात बजे लाइव क्लास के अंदर एप्लीकेशन में, जो बच्चे एनरोल हो चुके हैं। आपको यही इन्फॉर्मेशन देना था। Thank you so much.